Good morning friends, G S T platform के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, जीएसटी के अंदर जो इनवॉइसिंग करते हैं हम लोग, उस इनवॉइसिंग से संबंधित उसके अंदर जो वैल्यू डालना है उसमें एक बेहद इंपॉर्टेंट रूल जो आप सबको पता होना चाहिए ताकि आपकी वर्किंग कैपिटल जो है वो कम से कम ब्लॉक हो, वो कौन सी है। ऐसे खूबसूरत प्रोविजंस जो जीएसटी के अंदर बनाए गए हैं, इसकी जानकारी अगर नहीं है तो आपको बहुत नुकसान हो सकता है। समझिएगा सिचुएशन क्या है। मान लीजिए एक पर्सन है मिस्टर ए, इसका पैन नंबर है और इस पैन नंबर पे इसने तीन रजिस्ट्रेशन ले रखा है, G S T number one, G S T number two, G S T number three. अब यहां पर मान लेते हैं ये बिजनेस करता है गारमेंट का। आप किसी भी आप किसी भी कमोडिटी को ले सकते हैं, किसी भी चीज को ले सकते हैं, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं। मैं एग्जांपल में गारमेंट को लेकर के चलता हूं। अब लेट सपोज ये जो उसका जीएसटी रजिस्ट्रेशन नंबर वन है ये गुजरात के सूरत के शहर में है, दूसरा जो है ये है महाराष्ट्र में, और तीसरा जो है ये है तमिलनाडु में, अंडर अ सेम पैन, एक ही पैन पर है। ये मैं तीन स्टेट लेकर के चल रहा हूं, आप एक स्टेट के अंदर पांच नंबर भी ले सकते हैं। मान लेते हैं गुजरात के अंदर ही इसके गुजरात के अंदर ही इसने दो रजिस्ट्रेशंस ले रखे हैं, गुजरात के अंदर ही इसने दो रजिस्ट्रेशंस ले रखे हैं, वहां पर भी सेम बात हो। सर कहना क्या चाहते हैं? मैं कहना आपसे ये चाहता हूं कि अब जो ये एक पैन पे एक पैन पे गारमेंट का बिजनेस है, एक जगह मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, एक जगह ट्रेडिंग हो रही है, एक जगह पर रिटेलिंग वगैरह चीजें हो रही है। मतलब ये कि गुजरात का गुजरात का जो जीएसटी रजिस्ट्रेशन नंबर है वहां से let suppose Gujarat के जीएसटी रजिस्ट्रेशन नंबर पर जो इसके पास स्टॉक पड़ा है, जो इसके पास स्टॉक पड़ा है, जो इसने परचेज किया है, let suppose पचास लाख रुपए का पचास लाख रुपए का पचास लाख रुपए का स्टॉक इसने परचेज किया, जिसके ऊपर इनपुट टैक्स क्रेडिट इसका लगा हुआ है, इनपुट टैक्स क्रेडिट इसने लिया। अब ये जो पचास लाख का स्टॉक है जिसपे इसने इनपुट टैक्स क्रेडिट लिया है, ये ये ट्रांसफर करता है अपनी गुजरात यूनिट से महाराष्ट्र की यूनिट पर, गुजरात यूनिट से महाराष्ट्र की यूनिट पर जीएसटी नंबर वन से जीएसटी नंबर टू पे ट्रांसफर किया जा रहा है। लेट सपोज दस लाख रुपए का माल।
अब सवाल नंबर पहला तो यही है कि एक ही पैन पे दो रजिस्ट्रेशन है, तो एक यूनिट से दूसरे यूनिट पे जब सामान भेजा जा रहा है, क्या ये जीएसटी के अंदर सप्लाई की डेफिनेशन में आता है? तो जी हाँ, ये सप्लाई की डेफिनेशन में क्वालिफाई होता है। शेड्यूल वन ऐसी बातें करता है। खैर कोई दिक्कत नहीं है, यहां तक तो आप सबको पता होगा कि ये सप्लाई है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि गुजरात का जो ये पर्सन है, गुजरात में जब ये रजिस्ट्रेशन ले रखता है और ये दस लाख रुपए का माल अपनी दूसरी यूनिट महाराष्ट्र को भेजेगा, तो ये सप्लाई है, तो इसको जीएसटी चार्ज करना है। तो दस लाख रुपए के माल के ऊपर क्या इसको दस लाख रुपए ही वैल्यू लगानी है? मतलब मेरा ये कहना है कि गुजरात का जो जीएसटी रजिस्ट्रेशन है, ये जब अपनी यूनिट को अपनी यूनिट को दस लाख रुपए का माल भेज रहा है तो जीएसटी कितने पे भरे? दस लाख रुपए का माल है, परचेज दस लाख पे किया गया, तो इनवॉइस क्या उसे दस लाख या उससे ऊपर का ही बनाना है? आप इस बात को समझिएगा, अगर यहां पर ये दस लाख रुपए का ही इनवॉइस बनाएगा तो इस पे अगर पांच परसेंट का जीएसटी लग जाए, अगर इस पे पांच परसेंट का जीएसटी लग जाए तो पचास हजार रुपए इसको इनपुट टैक्स क्रेडिट जो है वो ट्रांसफर करना है अपनी दूसरी यूनिट को सेम पैन के अंदर। तो दस लाख रुपए का अमाउंट करने की यहां पर जरूरत नहीं है, ऐसा रूल कहते हैं। अगर आप अपनी डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन एंटिटी को या रिलेटेड पर्सन को सप्लाई करते हैं और आपका जो ये डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन या रिलेटेड पर्सन है ये एलिजिबल है आपके द्वारा किए गए इनवॉइस के ऊपर इनपुट टैक्स क्रेडिट को क्लेम करने के लिए। ये दो कंडीशन ध्यान में रखिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट कि आपका जो ट्रांजैक्शन हो रहा है वो deemed distinct person, deemed distinct person मतलब जो मैंने आपको एग्जांपल दिया, एक पैन पे दो रजिस्ट्रेशन है, that is दो, they are called as deemed distinct person section twenty five में। इसी तरीके से रिलेटेड पर्संस जो होते हैं, जैसे मान लीजिए एक पार्टनरशिप फर्म है, वो अपने पार्टनर को वो अपने पार्टनर को कोई दुकान का सामान ट्रांसफर करती है जो कि सेम लाइन ऑफ बिजनेस में पार्टनरशिप फर्म और पार्टनर भी है, और पार्टनर उसके लिए आईटीसी लेने को एलिजिबल है। तो इन सारे सिचुएशंस में गवर्नमेंट कहती है कि हमें मतलब नहीं है कि आपने कितने में खरीदा है, क्या खरीदा है। आप अगर इस गुड्स का आप अगर इस गुड्स का एक रुपया भी लगा देते हैं वैल्यू, जी हाँ फ्रेंड्स, आप अगर इस इस गुड्स के ऊपर, इस ट्रांसफर के ऊपर जो इनवॉइस कर रहे हैं, इसमें एक रुपए का आप वैल्यू लगाइए और जीएसटी एक रुपए का लगा करके बेच दीजिए या भेज दीजिए अपनी दूसरी यूनिट को जो आपके पैन पर है, हमें कोई दिक्कत इसमें नहीं आएगी।
तो ये वैल्यूएशन का एक ऐसा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो आपके वर्किंग कैपिटल को बहुत हद तक बचा सकता है इनडायरेक्टली, क्योंकि यहां पर दस लाख रुपए का अगर आप इनवॉइसिंग करेंगे तो आपको पचास हजार रुपए का टैक्स जमा करना होगा महाराष्ट्र में और सॉरी गुजरात में, और महाराष्ट्र वाला उसी अमाउंट का इनपुट टैक्स क्रेडिट जो है वो अपने लेजर में क्लेम करेगा। और जब वो सेल करेगा, और जब ये सेल करेगा महाराष्ट्र वाला पार्टी रिलेटेड पर्सन को नहीं, अनरिलेटेड पर्सन को, कस्टमर्स को, तो वो अपनी आउटपुट टैक्स भरेगा। तो ये वर्किंग कैपिटल आपका ब्लॉक नहीं हो, इस वजह से गवर्नमेंट ने ये रिलैक्सेशन दी है, सब्जेक्ट टू कंडीशन की डी डी पी या रिलेटेड पर्सन होना चाहिए, और जो आपका रेसिपिएंट है वो I T C के लिए एलिजिबल होना चाहिए। तो ऐसा ही इंपॉर्टेंट एनालिसिस आपको हमारे जीएसटी के फुल कोर्स के अंदर भी देखने को मिलेगा, जो स्पेशल प्रोविजंस हैं जीएसटी के, जिससे आपके लाखों रुपए बच सकते हैं अगर आपने सही तरीके से एनालाइज किया है प्रोविजंस को। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं हमारा जीएसटी का फुल कोर्स, तो दिए गए नंबर्स पे कॉल करके, व्हाट्सएप करके आप इन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें एक सौ अस्सी घंटे से ज्यादा की क्लासेस आपको प्रोवाइड की जाएंगी, लाइव और रिकॉर्डेड दोनों सेशंस आपके लिए अवेलेबल हैं। तो आप दिए गए नंबर्स पे कॉल कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है, आप उसके थ्रू भी डिटेल्स जो है वो ले सकते हैं। अब एक बार पढ़िए फटाफट से ये प्रोविजन क्या कहता है। ये जो कहता है, ये कहता है कि value of supply of goods और सर्विसेज और both between distinct और रिलेटेड पर्संस। डिस्टिंक्ट पर्संस हैं और रिलेटेड पर्संस हैं, तो उसके लिए वैल्यू क्या होगी? The value shall be the open market value. सबसे पहले आपको चेक करना है ओपन मार्केट वैल्यू, और इस ओपन मार्केट वैल्यू के लिए, इस ओपन मार्केट वैल्यू के लिए एक ऑप्शन और एक एक्सेप्शन दे रखा है गवर्नमेंट ने। देखिए क्या, provided further that where the recipient, यानी कि जो वो महाराष्ट्र वाला हमारा जीएसटी रजिस्ट्रेशन नंबर था जिसके पास माल ट्रांसफर हुआ था दस लाख रुपए का, वो रेसिपिएंट जो है वो एलिजिबल है for full input tax credit. वो जितने भी माल हमने उसको ट्रांसफर किया है वो उसके लिए एलिजिबल होना चाहिए इनपुट टैक्स क्रेडिट को क्लेम करने के लिए। अगर वो गारमेंट्स का बिजनेस नहीं कर रहा होता, वो कुछ और कर रहा होता, बट वो अगर एलिजिबल था इनपुट टैक्स क्रेडिट के लिए, तो the value declared, तो वैल्यू क्या लेंगे, वैल्यू किसके लिए, गुजरात वाला क्या वैल्यू लिखेगा, सप्लायर क्या वैल्यू लिखेगा।
The value declared in the invoice shall be the value which shall be deemed to be the open market value of the goods or services। मतलब ये कि जो भी वैल्यू आपने इनवॉइस में डिक्लेयर कर दी, जो भी वैल्यू आपने इनवॉइस में डिक्लेयर कर दी, आप टैक्स इनवॉइस बनाएंगे और टैक्स इनवॉइस बनाते समय आप दस लाख की जगह पर एक रुपया डिक्लेयर करेंगे, जीरो नहीं होना चाहिए, एक रुपया तो होना ही चाहिए। एक रुपया डिक्लेयर करके जीएसटी इस पे चार्ज कर लीजिए, यही आपकी ओपन मार्केट वैल्यू जो है वो बन जाएगी और इस ओपन मार्केट वैल्यू के आधार पे आपकी वैल्यूएशन करके जीएसटी जो है वो आपसे भरवा दिया जाएगा। तो गवर्नमेंट को भी कोई नुकसान नहीं है यहां पर। आप अगर ध्यान से समझ पाए, अगर आप चीजों को कोरिलेट कर पा रहे कि भैया ये जो गुजरात वाला पार्टी है ये ऑलरेडी परचेज करके आया हुआ है, उसने आईटीसी लिया है, आईटीसी लेजर पे पड़ा है, टैक्स जमा हो गया सरकार के पास। अब ये अपनी ही यूनिट को अंडर सेम पैन माल ट्रांसफर कर रहा है और गवर्नमेंट ने ये भी बोल दिया कि सामने वाला आईटीसी लेगा। अब एक रुपया का भेजेगा, एक रुपया का आईटीसी लेगा, सामने आपका एडजस्टमेंट भी एक रुपया का होगा और जब वो फर्दर सेल करेगा तो आउटपुट टैक्स जमा करेगा। दस लाख का अगर भेजता तो पचास हजार का आईटीसी लेता, पचास हजार का आईटीसी सामने वाला यूज करता। तो गवर्नमेंट भी यहां विन विन सिचुएशन में है। लेकिन गुजरात के गुजरात के व्यापारी को, मैंने एग्जांपल में कोइंसिडेंस से गुजरात आ गया, व्यापारी वही है, हर कहीं पर भी होगा चलेगा ये, किसी भी सप्लायर का वर्किंग कैपिटल ब्लॉक नहीं हो, इसकी वजह से ये स्पेशल प्रोविजंस जो हैं वो गवर्नमेंट ने बनाए हैं। और ऐसे ही स्पेशल प्रोविजंस आपको जीएसटी के अंदर कई इंस्टेंसेस में देखने को मिलेंगे, जो आपको हमारा इस फुल कोर्स के अंदर ही मिल सकता है और कहीं नहीं मिलेगा। तो आप इस कोर्स का बेनिफिट जरूर लीजिए और अपने साथियों के साथ जो जीएसटी को लेके सीरियस है, अपनी प्रैक्टिस को लेकर के, उनके लिए भी ये एक बेहद ही सुनहरा मौका है। अगर आप पहली बार हमारे इस channel YouTube channel G S T platform पर आए हैं तो चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ऐसी ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स और एनालिसिस के लिए। Thank you.